Ladies and gentlemen, 39th model module of Understanding Capitalism. अब हम समझने के करीब आ गए कि कैपिटलिज्म है क्या। एडम स्मिथ का आइडिया ऑफ कैपिटलिज्म आगे से बढ़ता जा रहा है और एंटरप्रेन्योरियल आइडिया की तरफ करीब तर है। मैक्स वेबर इसके अंदर सोशल चेंज को कैसे लेकर आते हैं, वो लेथार्जिकनेस को गुनाह कहते हैं और वो कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट जो है वो कैपिटलिस्टिक आइडिया का रूह रवां है। मजीद देखते हैं कि वो कहते क्या है। Capitalism is an economic system in which the private individuals or business own capital goods. दूसरे में वो कहते हैं कि production of good and services based on supply and demand in the general market known as a free market economy. अच्छा, यहां से मैं समझाना चाहूंगा कि एक तो ये हो गया कि मैंने बिजनेस को ओन करना, तो ये कंप्लीट इकोनॉमिस्ट आइडिया के मुताबिक यानी इकोनॉमिक सिस्टम की दो शाखें बनती, एक तो कमांड और एक अनकमांड। एक कमांडेड इकोनॉमी क्या होती है या प्लान्ड इकोनॉमी क्या होती है, और ये दूसरी तरफ जो फ्री इकोनॉमी है वो क्या होती है। फ्री इकोनॉमी वो है कि मैं मुख्तलिफ मुल्कों से तिजारत करता हूँ, ना मैं उनसे ड्यूटी लूँगा ना वो मेरे से ड्यूटी लेंगे, मैं उनको टैरिफ चार्जेस फ्री कर दूंगा, वो मुझको टैरिफ चार्जेस फ्री कर देंगे। मेरे पास प्रोडक्शन के ऊपर जो ड्यूटी फ्री चीज़ें हैं वो बहुत हद तक ज़्यादा जाएंगी। अब मैं उनके साथ एक और बार्टर ट्रेड भी करूंगा कि जो प्रोडक्शन मैं ज़्यादा कर रहा हूं उनके ऊपर वो मुझे ड्यूटी फ्री करेंगे, जो मैं उनसे मंगवा रहा हूं वो मुझे ड्यूटी फ्री करेंगे। सो इस तरीके से मेरे लिए ओपन मार्केट होगी। दूसरी समझिए, एक होता है मेरा होम टाउन और एक होता है मेरा होस्ट टाउन। इसको आप मार्केट को समझने के लिए थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, लेकिन आइडिया को समझिए कि होस्ट कौन है और आ, होम कौन है। मसलन मैंने अपनी प्रोडक्ट बनाई, ये मेरे होम है, मैंने होस्ट कंट्री में भेजना है। अब वहां का जो है वो पेस्ट डिफरेंट है, political, economic, social, technological, legal, सारा कुछ आइडिया चेंज होगा। यानी कुछ ऐसे मुल्क हैं जहां मैं प्रॉपर्टी खरीद सकता हूं और कुछ ऐसे मुल्क हैं जहां मैं प्रॉपर्टी खरीद नहीं सकता। सऊदीया के अंदर आप पचास साल भी काम करते रहें, आपको नेशनैलिटी नहीं मिलती, आपको आइडिया नहीं मिलता, आपको वहाँ का ओनरशिप नहीं मिलती, आप कैपिटलिस्टिक एटीट्यूड में नहीं आ सकते, तो नेशनलिस्टिक हो जाते हैं। फिर आप प्लान्ड इकोनॉमी के तहत काम करते हैं, आपने दो ढाई लाख करोड़ की इन्वेस्टमेंट की, आपको सिर्फ उतना रिजल्ट मिलेगा। लेकिन फ्री इकोनॉमी का मतलब यह है।
as we are in Pakistan. तो हम फ्री इकोनॉमी में क्या करते हैं, हम और अमेरिका के अंदर जाएं तो ज़मीन लेंगे, उन्हीं के मुताबिक टैक्स देंगे, उन्हीं के मुताबिक ज़मीन लेंगे, उन्हीं के मुताबिक हमें नेशनैलिटी भी मिलेगी, और फिर हमें कोई मसला हुआ तो बैंक से मॉर्गेज भी मिलेगा, और उन्हीं के मुताबिक हमें यकसां ट्रीट किया जाएगा जैसे वहाँ के गोरों को ट्रीट किया जाता। सो एज इन पाकिस्तान। अच्छा, अब यहाँ पे मेरी लेबर सस्ती है तो मैं क्या करूँ? अगर वहाँ पर वेज रेट जो है आठ घंटे का तीन सौ डॉलर है या चार सौ डॉलर है तो आपको पे करना पड़ेगा, तो मैं वहाँ पर लेबर तो नहीं रखूंगा। तो अगर गोरा यहाँ पर फायदा उठाता है और पाकिस्तान की जो है वो फॉर एग्जांपल बहुत भी बढ़ जाए तो आठ सौ, छः सौ, सात सौ दिहाड़ी है, आठ सौ दिहाड़ी है, तो वो मुझे सस्ती पड़ेगी। गोरा यहाँ पे इंडस्ट्री लगाता है। अब आपने देखा होगा बेशुमार टेक्सटाइल मिल्स इधर इधर है, सब इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज यहाँ काम करती हैं, पाँच हज़ार प्लस मल्टीनेशनल कंपनीज पाकिस्तान में काम करती हैं। जैसे यहाँ पे लेबर सस्ती महंगी होगी तो वो उठ के अफ्रीका चले गए, फिर अफ्रीका में जो है अफ्रीका में जा रहे जा रहे हैं। कुछ हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री यहाँ से उठ के जो है, जो यहीं के लोग जो लोकल थे वो बांग्लादेश चले गए, वहाँ की लेबर सस्ती थी। तो जहाँ जहाँ मुझे लेबर कॉस्ट कम मिलेगी, तो फ्री मार्केट फ्री इकोनॉमी का मतलब यह है कि मुझे जहाँ पे जो फायदा रिसोर्सेज में यानी मैन मनी मटेरियल में जहाँ जहाँ सस्ता मिलेगा मैं वहाँ चला जाऊंगा। This all depends on supply and demand. तो ये कंट्रोल्ड इकोनॉमी अलग है और फ्री मार्केट अलग है। कंट्रोल्ड इकोनॉमी जैसे चाइना पहले था, सऊदीया अब है, सो बाकी और भी ममालिक ऐसे हैं जो अभी तक प्लान्ड इकोनॉमी पे काम करना चाहते हैं। चाइना वाज द चैंपियन, लेकिन उसने डेंग शियाओपिंग के बाद ओपन इकोनॉमी और फ्री मार्केट की बात की। अब हम यहां पर जरा समझने की कोशिश करते हैं कि इससे हमें फायदा होगा क्या। इसमें अगर आपने ये चीज समझ ली कि कमांडेड इकोनॉमी यानी कमांड इकोनॉमी, प्लान्ड इकोनॉमी, इसमें फर्क सबसे बड़ा यह है कि कैपिटलिज्म जो है वो सरमायादारियत कहती है, वो कहती है कि आप मुल्कों मुल्कों घूम जाएं, आपके नब्बे ममालिक के अंदर सेटअप है, जहां से ज्यादा अच्छे रिसोर्सेज मिलते हैं, human resource, material resource, financial resources, mortgage, bank, taxation, ये सब जितने आपको लीनियंसी जहां जहां मिलती है आप वहां बिजनेस कर सकते हैं। So this is the ideal concept of the capitalism. लेकिन इसको अब जो है वो चेंज कर दिया गया है। वजह इसकी ये, मैं नाम कुछ नहीं लूंगा, लेकिन न्यूजीलैंड के अंदर, फिर कनाडा के अंदर, अमेरिका के अंदर, बाकी और जगहों के ऊपर किया गया, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता वो डी रेगुलेशन की तरफ आ रहे हैं, रेगुलेशन की तरफ आ रहे हैं, डी रेगुलेशन से रेगुलेशन की तरफ, और फिर आप मॉनिटरिंग सिस्टम भी डेवलप कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि टैक्स नेट बढ़े, वो लोग जो टैक्स नेट में नहीं हैं वो टैक्स नेट में आएँ, और जो कलेक्शन भी बढ़े, ताकि जो हुकूमत है वो वेलफेयर स्टेट अगर बना रही है तो उनके पास वो पूरा का पूरा मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल सिस्टम भी हो। सो अब इसके अंदर थोड़ी सी अमेंडमेंट्स आएंगी, लेकिन कैपिटलिज्म जो है वो फेवर करता है फ्री मार्केट इकोनॉमी की। मेरे ख्याल में आपको कंप्लीटली फ्री मार्केट की आइडियोलॉजी समझ आ गई। Thank you very much.